harekrishna. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्री चैतन्य मनोअभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं सव्यं रूपकदाम्यं ददाति स्वपदान्तिकं। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की जय हो। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आज एकादशी है, आइए पहले कीर्तन करते हैं। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आइए जाप शुरू करते हैं। आज एकादशी है और उम्मीद करते हैं कि आपने आज एकादशी का व्रत किया होगा। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। चलिए हम जाप स्टार्ट करेंगे। harekrishna harekrishna कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Silently जाप करेंगे आप सब, ज़रूर जाप कीजिए। आज एकादशी है और अपनी एकादशी अवश्य सफल कीजिए। श्री राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम।
एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठना, ब्रह्म मुहूर्त में और जाप करना, मतलब ये मेरे ठाकुर जी की असीम कृपा समझना, बहुत बड़ी कृपा समझना। आप सबों के ऊपर, हम सबों के ऊपर ठाकुर जी की कृपा है कि हम एकादशी के दिन उठकर भजन कर रहे हैं। ये उनकी कृपा से, हमारी इसमें कोई भी अपनी तपस्या नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ठाकुर जी की कृपा है। श्री राधे श्री राधे। भजन करो श्री राधे, एकादशी सफल करो श्री राधे। राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे। राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद। राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद। श्री राधे। अपनी एकादशी सफल कीजिए। एकादशी श्री राधे।
राधे govind राधे govind. श्री राधे श्री राधे। राधे govind राधे govind राधे govind. राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम। अच्छा लगता है जब हम एकादशी में उठकर भजन करते हैं। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे राधे श्याम। श्री राधे श्री राधे श्री राधे। हरि हरि बोल। हे हरि हे हरि हे हरि हे हरि। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे। नाम में बहुत बल है, नाम में बहुत शक्ति है, नाम में ही आनंद है, नाम में ही रस है और नाम से ही ईश्वर की प्राप्ति है। श्री कृष्ण govind हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री राधे श्री राधे श्री राधे। राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम।
श्री राधे। नाम जपने वालों का कभी बुरा नहीं होगा, कभी बुरा नहीं। राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम। हरि हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल। श्री राधे। हे मेरे नाथ कृपा करना, मेरे हरि दया करना। यूं ही आपके नाम का जाप करते रहें। रोज ब्रह्म मुहूर्त में उठें। हम आपकी कृपा से उठते हैं, आपकी दया से उठते हैं। श्री राधे। जागिए सब, श्री राधे। अपनी एकादशी सफल कीजिए। आज एकादशी है। हरि बोल। राधे govind राधे govind राधे govind राधे govind. हरि हरि बोल हरि बोल हरि बोल। श्री राधे श्याम राधे श्याम।
राधे श्याम। माया निद्रा के रूप में भी पकड़ती है। माया किसी भी रूप में पकड़ सकती है। श्री राधे, हर एक वो चीज़ जो हमें krishna से दूर कर दे वो माया, हमारा आलस। राधे श्याम, राधे श्याम, राधे श्याम। राधे श्याम। जपते रहिए, जपते रहिए, एकादशी सफल कीजिए। श्री राधे, श्री राधे, श्री राधे। नाम जपने से हर जीव का भला होता है। यहाँ तक कि कोई पशु है, अगर उसके कान में भी भगवान का नाम जाता है तो भला होता है। इतना नाम का प्रभाव है। राधे श्याम। श्री राधे हरि बोल। राधे श्याम, राधे श्याम, राधे श्याम।
श्री राधे श्री राधे श्री राधे। राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम। हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। बच्चा हो, जवान हो, बूढ़ा हो, सबको नाम सिमरन करना ही है। नाम ही हमारा आधार है, सर्वस्व है। कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण हरे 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 राम। श्री राधे। एकादशी सफल कीजिए। श्री राधे। आज बहुत भजन करना, आज एकादशी है। अपने घर के कर्तव्य सब निभाना, पर भजन करते जाना। हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय वासुदेवाय वासुदेवाय। राधे श्याम।
हरे राम हरे राम, हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। चलिए हम सामूहिक जाप करेंगे। सिट स्ट्रेट, एकादशी है। स्टार्ट। harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आप अपना जाप जारी रखिए और हम भागवत का श्लोक पढ़ेंगे। ये भी पढ़िए हमारे साथ। कलेर दोष निधे राजन अस्ति हैको महान गुण, कीर्तनादेव कृष्णस्य मुक्त संग परम रजेत। हे राजन, यद्यपि कलयुग दोषों का सागर है, फिर भी इसमें एक अच्छा गुण है। केवल harekrishna महामंत्र का कीर्तन करने से मनुष्य भवबंधन से मुक्त हो जाता है और भगवान के दिव्य धाम को प्राप्त होता है। नाम संकीर्तनम यस्य सर्व पाप प्रणाशनम प्रणामो दुख शमनस्तम नमामि हरिं परमा। ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर्गोविंद सर्व कारण कारणम। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। मंगलम भगवान विष्णुः मंगलम गरुड़ध्वजः मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनोहरि। harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आइए चलते हैं आज की कथा की ओर। आज बहुत पवित्र तिथि एकादशी भी है और भगवत गीता का आज प्राकट्य दिवस है। तो कल हम जिस श्लोक पे चर्चा कर रहे थे, आज भी हम इसी श्लोक पे चर्चा करेंगे। एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम, एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम, एको देवो देवकी पुत्रो एव, एको मंत्रस्य तस्य नामानि यानि, कर्माप्येकम तस्य देवस्य सेवा। इस श्लोक को हम समझने का प्रयास करेंगे। कल भी हमने इसी श्लोक पे चर्चा की। श्री राधे। आप सबों को बापूजी सरकार की ओर से एकादशी की एवं गीता जयंती की अनगिनत अनगिनत और अनगिनत बधाइयाँ। बहुत पवित्र तिथि है। आप सोचो, आज से लगभग ठीक पाँच हजार वर्ष पहले आज ही के दिन इसी तिथि पर भगवान कृष्ण ने अर्जुन को गीता सुनाई थी। राधे श्याम। भगवत गीता संदेश भी है, आदेश भी है और उपदेश भी है, तीनों है। भगवत गीता संदेश है, एक मैसेज है। हाँ, भगवान ने जो अर्जुन को गीता सुनाई, अर्जुन के माध्यम से भगवान हमको मैसेज देना चाहते हैं, संदेश देना चाहते हैं, <clears throat> मैसेज देना चाहते हैं। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे। भगवान हमको मैसेज देना चाहते हैं, तो इसलिए गीता संदेश है। अर्जुन को तो भगवान ने उपदेश किया था, तो उपदेश भी है और आदेश है। अब अर्जुन के लिए भी, हम सबों के लिए एक आदेश है गीता, ऑर्डर है। आदेश क्या है? कि मेरी शरणागत हो जाओ। कृष्ण कह रहे हैं, मैं तुम्हें सभी पापों से मुक्त कर दूंगा। अठारहवें अध्याय का छियासठवां श्लोक पढ़ लीजिएगा। कृष्ण कह रहे हैं, आदेश दे रहे हैं कृष्ण। तो हम फिर से समझेंगे और समझने का पूरा प्रयास करेंगे कि एट अ टाइम भगवत गीता जो है वो गीता आदेश भी है, संदेश भी है और उपदेश भी है। अर्जुन के लिए उपदेश, हमारे लिए संदेश और हम सबों के लिए आदेश। आदेश यही है कि तुम्हें कृष्ण के शरणागत होना, ठाकुर जी के शरणागत होना, बस ये आदेश है।
अब भगवत गीता है क्या? कि भगवान ने मानव शरीर की रचना की, उस मानव शरीर का उपयोग कैसे हो, उसका इस्तेमाल कैसे हो, मानव शरीर को सफल कैसे करें, उसके लिए भगवान ने ये भगवत गीता दी कि इसको पढ़ के अपने मानव शरीर को आगे बढ़ाओ, आगे बढ़ाओ। श्री राधे श्री राधे श्री राधे, आगे बढ़ाओ। जैसे हम बापूजी समझाते हैं, आज एकादशी है, बापूजी समझाते हैं कि हम कोई भी साधन खरीदते हैं, जैसे मोबाइल है, वॉशिंग मशीन है, टीवी है, फ्रिज है, उस साधन के साथ एक मैनुअल बुक निकलती है, है ना। मोबाइल के साथ एक छोटी सी पुस्तक मिलती है, मैनुअल बुक होती है। वो किस लिए होती है? वो इसलिए होती है कि आपने जो साधन खरीदा है उसको कैसे चलाया जाए, उसका कैसे उपयोग हो, उसके लिए ये एक मैनुअल बुक दी जाती है। उसको पढ़ के तुम उसको अच्छे से चला सकते हो। हम्म, जब हमने ये माइक खरीदा था ना, तो इसके साथ भी एक छोटी सी पुस्तक मिली थी, हाँ, मैनुअल बुक मिली थी। कोई भी आप खास करके इलेक्ट्रॉनिक आइटम खरीदते हैं तो उसके साथ एक मैनुअल बुक निकलती है और उस साधन को आप कैसे चलाएं, इसलिए वो किताब होती है। ऐसे भगवत गीता मनुष्य शरीर, मनुष्य शरीर को चलाने के लिए एक मैनुअल बुक है। भगवान के अपने मुख से निकली हुई वाणी है कि तुम इस मानव शरीर को कैसे सफल कर सकते हो, वो मैंने ये गीता तुम्हें दी है, ये गीता का संदेश दिया है, ये वो मैनुअल बुक है जिससे हम अपने जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं, अपना जीवन बदल सकते हैं। श्री राधे श्री राधे श्री राधे। अब हम अपने जीवन को बदल सकते हैं। भगवत गीता का आधार लेके महात्मा तर गए, इस संसार को पार कर गए। इस संसार को पार करने के लिए तो गीता है। और पूरी गीता, जैसे हम आपको बताएं, सारे शास्त्रों का जो निचोड़ और सार है वो गीता है। तो बाकी गीता का सार क्या है? फाइनली गीता हमको क्या संदेश दे रही है? गीता में ही वेदों का ज्ञान है, उपनिषदों का ज्ञान है, पुराणों का ज्ञान है। ठीक है भाई, हमने गीता पढ़ी, समझ ली, अब इसका सार क्या निकलता है? इसका सार यही है, कृष्ण शरणागति। पूरी भगवत गीता का सार वही है। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे। मैं क्या हूं, कृष्ण ने ये गीता में बताया।
ठीक है, विश्वरूप अर्जुन को दिखाया, हम्म? विश्वरूप अर्जुन को दिखाया ग्यारहवें अध्याय में, राधे श्याम राधे श्याम, उस पे सब बता दिया कि सब मेरे अंदर है, समस्त देवता, समस्त शक्तियां, समस्त ऋषि मुनि, ये समस्त ब्रह्मांड, ये समस्त संसार सब मेरे अंदर है, मुझसे परे कुछ नहीं है। श्री राधे। इसलिए हम ठाकुर जी की पूजा करते हैं क्योंकि सब उनके अंदर है, उनसे परे कुछ नहीं। यहाँ तक कि सातवें अध्याय में कहा कि सातवें अध्याय में भगवान ने कहा कि तुम मेरे शरणागत हो जाओ, मैं तुम्हें त्रिगुणी माया से पार कर दूंगा। दैवी हियोषा गुणममयी माया दुरत्यया मामे व ये प्रपद्यन्ते माया में ताम तरन्ते ते। इस त्रिगुणी माया को पार कर पाना बहुत कठिन है, लेकिन जो मेरे शरणागत हो जाते हैं वो इस माया को पार कर पाते हैं। श्री राधे। ये संसार सागर को पार कर पाना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, लेकिन कृष्ण का आधार लो, श्री कृष्ण का आधार लो, तो इस संसार को पार करना इतना ही आसान है जितना कि एक बच्चा गाय के बछड़े के पैर के खुर के निशान को पार कर पाना बच्चे के लिए कितना आसान है, उतना ही आसान है इस संसार को पार कर पाना यदि हमने भगवत गीता श्री कृष्ण का सहारा लिया है। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। गाय, फिर उसका बछड़ा, फिर उसका पैर, फिर पैर का भी खुर, खुर का भी एक निशान मिट्टी में पड़ जाता है ना, उसको पार कर पाना कितना आसान है, उतना ही आसान है यदि हम श्री कृष्ण के शरणागत हो जाए। हाँ, और पूरी गीता का सार हुई है। भगवान ने पूरा गीता का ज्ञान देने के बाद अठारहवें अध्याय में लास्ट में कहा, छियासठवें श्लोक में, कि मेरे शरणागत हो जाओ, मैं तुम्हें सभी पापों से मुक्त कर दूंगा, मेरे हवाले हो जाओ। अर्जुन तुम मुझे अपने साथ रखो। अर्जुन समझ गया और अर्जुन ने उस महाभारत के युद्ध में कृष्ण को साथ रखा, साथ रखा, और कृष्ण ने भी पूरा साथ दिया। आप देखो महाभारत के युद्ध अठारह दिन चली, अठारह मिनट के लिए भी कहीं कृष्ण अर्जुन को छोड़ के गए थे? गए थे? नहीं, नहीं। ऐसे कहा अर्जुन थोड़ा मैं थक गया हूं, थोड़ा मैं आराम करके आता हूं, जब तक तू युद्ध लड़ ले। नहीं, ऐसा कृष्ण ने नहीं कहा। या कृष्ण ने ऐसे कहा, अर्जुन दो दिन युद्ध लड़ने ना, मैं द्वारका से होकर आता हूं, मैं अपने परिवार से भी तो मिलकर आऊं। नहीं, ऐसा भी कृष्ण ने नहीं कहा।
नहीं कहा अर्जुन थोड़ा थक गया हूं, आराम करके आता हूं। अर्जुन मुझे भूख लगी, मैं भोजन करके आता हूं। अर्जुन अभी युद्ध तो तेरी है, तू खुद लड़, मैं जा रहा हूं। नहीं, एक सेकंड के लिए भी भगवान ने अर्जुन का साथ नहीं छोड़ा। बस अर्जुन ने कृष्ण को साथ रखा तो कृष्ण ने भी अर्जुन को नहीं छोड़ा। ये हमको गीता सिखाती है, कृष्ण को हमेशा साथ रखना, वो तुम्हें अकेला नहीं करेगा। जीवन के हर संघर्ष में वो खड़ा रहेगा, खड़ा रहेगा। बस हम उसको वेल, उसका वेलकम करें ना, आओ मेरे जीवन में मेरे गोविंद, आप आओ। तो आने के लिए तो वो तैयार है। देखो बाएं फैला के वो खड़ा है, अब हमारे जाने की देर है, हम नहीं जा रहे हैं तो उसमें कृष्ण का कोई दोष नहीं। माँ बच्चे के लिए खड़ी, आ जा आ जा, बाएं फैला के माँ खड़ी, आ जा आ जा आ जा। अब बच्चा ही गोद में नहीं जा रहा है तो माँ क्या करेगी, क्या करेगी माँ? श्री राधे, क्या करेगी माँ? राधे श्याम। उसमें तो बच्चे का दोष है, माँ का दोष नहीं। तो कृष्ण हमारी माता है, कृष्ण हमारे पिता है, और वह कह रहे हैं आओ मेरी शरण, मेरे पास आओ। श्री राधे श्री राधे। कभी आ, बच्चे माँ बाप से किसी बात को लेकर नाराज़ हो गए, कोई झगड़ा हो गया, तू तू मैं मैं हो गई, मन मुटाव हो गया, कोई बच्चा घर छोड़ के चला गया और उठ के गया है, नाराज़ होके गया है, माँ बाप क्या करते हैं? मैसेज भेजते हैं, बच्चे को फ़ोन करते हैं, बच्चा नाराज़ होके गया, ठीक है बेटा जो हो गया वापस आओ, हम तुम्हें कुछ नहीं बोलेंगे। या बच्चे से कोई गलती हो गई, फिर भी माँ बाप कहते हैं बच्चे से कोई गलती हो गई और बच्चा ही माँ बाप से दूर चला गया, ठीक है, बच्चा रूठ के नानी के यहाँ चला गया, दादी के यहाँ चला गया, बच्चे ने गलतियाँ की है, फिर भी माँ बाप क्या करते हैं, दयालु होते हैं ना कि बेटा चलो वापस आ जाओ, फ़ोन करते उसको, आजकल मोबाइल का ज़माना है, मैसेज करते बेटा नाराज़ मत हो, चलो जो हो गया हो गया, चलो तुमने जो गलती की ठीक है आ जाओ, तुम्हारे मम्मी पापा तुमको कुछ नहीं बोलेंगे, आ जाओ आ जाओ। ऐसे कृष्ण हमारे माता पिता है, बापू जी समझाते हैं। हमने भी जीवन में बहुत सारी गलतियां की है, कृष्ण कहते चलो जो भी हो तुम जैसे भी हो, गीता के माध्यम से भगवान ने हमको मैसेज दिया है। गीता एक मैसेज है, अभी थोड़ी देर पहले हमने कहा एक संदेश, गीता के माध्यम से कृष्ण ने हमको मैसेज भेजा है, चलो तुमसे जो अपराध हुए, जो गलतियां हुई है, तुम मेरे शरणागत हो जाओ, मैं तुम्हें सभी पापों से मुक्त कर दूंगा, तुम्हें स्वीकार करूंगा। हमने भगवान को क्या समझा है कि बस भगवान इसलिए कि हमको सज़ा दे, बस वो सिर्फ सज़ा ही देता है। वो क्यों सज़ा देगा? वो तो माफ़ करने के लिए बैठा है, वो तो क्षमा करने के लिए बैठा है, पर हम जाने को तैयार नहीं।
हमारे कर्म हमारे लिए सज़ा है, लेकिन भगवान हमारे लिए सज़ा नहीं है। भगवान तो हमें क्षमा करने के लिए बैठे हैं। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे। इंसान आकर अपने गुनाहों की माफ़ी कहाँ मांगेगा? भगवान से, और किसी से तो वो मांग नहीं सकता, नहीं मांग सकता। श्री राधे। अब किसी ने बकरी का मांस खाया है, बकरी को काट के खा गया, मांस खा गया, नॉनवेज खा गया, अब वो बकरी को थोड़ी सॉरी बोलेगा। वो तो बकरी मर गई बेचारी। अब मुर्गी तो मर गई जिसके अंडे खाए या उसको मुर्गी को उसको खाया, तो अब उससे थोड़ी माफ़ी मांगे। अब तो बोले भगवान से माफ़ी मांगो, अब तो ऊपर वाले से ही माफ़ी मांगो। श्री राधे श्री राधे श्री राधे। किसी भी संत महात्मा के पास जाओ, बोलो मुझसे बहुत गलतियाँ हो गई, बहुत गलतियाँ हो गई, तो कहेगा भाई भगवान से माफ़ी मांगो, भगवान से माफ़ी मांगो। और स्वयं कृष्ण कहते आओ मेरी शरण में, शरणागत हो जाओ। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे, आ जाओ, मैं तुम्हारी रक्षा करने के लिए तैयार हूँ। कृष्ण कहते हैं आओ तो सही मेरे पास। नवें अध्याय में तो ये तक कहा कि तुम बड़े से बड़े दुराचारी पापी क्यों ना हो, यदि तुम मेरी भक्ति करते हो तो तुम महात्मा समझे जाओगे। उसे महात्मा समझना चाहिए, धर्मात्मा समझना चाहिए जो मेरी भक्ति करते हैं। harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। पूरी भगवत गीता में कृष्ण ने यही तो कहा। सातवें अध्याय में कह रहे हैं मेरी शरण लो, माया से पार हो जाओगे। नवें अध्याय में कहते हैं मेरी भक्ति करोगे तो धर्मात्मा बन जाओगे, क्षण में तुम्हारे पाप दूर हो जाएंगे। हम्म, ठीक है। उसके बाद अठारहवें अध्याय में तो साफ कहते हैं मुझे एक के शरण में आओ। अच्छा, ऐसे भी नहीं कहा मेरी शरण में आओ, मुझ एक की शरण में आओ, मुझ एक, अनन्य भाव इसी को कहते हैं, मेरे शरणागत हो जाओ। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे। श्री राधे, सॉरी श्री राधे। तो सुनिएगा, आज गीता जयंती है, साथ साथ मोक्षदा एकादशी है। अभी हम आपको एकादशी की भी कथा सुनाएंगे, वो भी तो बाकी है, वो भी बाकी है। श्री राधे श्री राधे श्री राधे। कृष्ण ने कहा आओ मेरे शरणागत हो जाओ।
आखिर तो इंसान ने जो जो भी अपराध जिससे, किसी से थोड़े, किसी से कम, किसी से ज़्यादा, आखिर वो कृष्ण के पास जाए, जाए कृष्ण के पास। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे। कृष्ण को भी लगता है कभी तो ये जीव मेरे शरण में आए, कभी तो ये जीव मेरे शरण में आए। कृष्ण को भी लगता है। लेकिन अब देखो, मैं आपको बताऊं, आप संसार को, परिवार को, रिश्तों को बहुत टाइम दो, मैं मना नहीं कर रहा हूं, पर इतना भी टाइम मत दो कि आपको अपने लिए टाइम ना बचे, कि आप भजन न कर सको, इतना भी। क्योंकि याद रखना, इंसान की जब मृत्यु होती है ना तो उसको एक सेकंड का समय भी ज़्यादा नहीं मिलता। एक सेकंड कि हम मृत्यु से कहें कि तुम दो मिनट रुक जाओ, मैं मुझे यही ये काम है, थोड़ा मैं नाम जप लूँ, ऐसा नहीं होता है। कॉलेज में क्या होता है, जैसे एग्ज़ाम हो गई ना, टीचर तुरंत वो आंसर शीट छीन लेती थी, याद है? कोई मौका नहीं मिलता था। तीन घंटे की एग्ज़ाम होती थी, आप भी स्कूल कॉलेज गए होंगे, तीन घंटे पूरे हो गए, टीचर वो आंसर शीट छीन लेती थी। हम कहते मैम मैम एक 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 मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, ले लेती थी, ले लेती थी, बिल्कुल ले लेती थी, हम्म ले लेती थी। कहीं न कहीं टीचर को कभी दया आती थी ना तो एक मिनट का समय देती थी, तुम जल्दी लिखो मैं दूसरों से आंसर शीट ले लूँ। पर मृत्यु इतनी भी दया नहीं करेगी। वो कहेगी भाई सत्तर अस्सी बरस जीवन दिया, कुछ नहीं किया, अभी दो मिनट में क्या करोगे? काम की बात चल रही है, काम की बात चल रही है। सत्तर अस्सी बरस जीवन जिया, कुछ भजन नहीं किया, अच्छे कर्म नहीं किए, अब दो मिनट चाहिए, दो मिनट में क्या करोगे? मैं आपसे कहूं, हमारे पास तो अभी वक्त है, वक्त है, थोड़ा सा भगवान को समय, थोड़ा सा, और भगवत गीता को समझने का पूरा प्रयास करना। हम पूरा प्रयास कर रहे हैं गुरु कृष्ण और राधा रानी जी की कृपा से कि भगवत गीता के सात सौ श्लोकों की वीडियो बनाएं, एक एक श्लोक पे उसका एक्सप्लेनेशन हो और आप तक पहुंचे। आप आशीर्वाद कीजिए हम इस कार्य को कर सकें। गुरु महाराज कृपा करेंगे, नहीं तो हमारी कोई हैसियत नहीं है। राधे श्याम राधे, क्योंकि इसके लिए ना हमको समय चाहिए, वक्त चाहिए। राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम।
एक बात बताऊं, सुनना समझना, ये जो आप सत्संग सुनते हो ना सुबह में, इसको छोड़ो मत। मुझे पता है ठंड बढ़ गई है, बहुत ठंड बढ़ रही है, कल तो भाई बहुत थी, ठीक है, पर हम रोज कह रहे हैं कि ठीक है शरीर को ठंड लग रही है, पर हमारे हमारे मन को, हमारी श्रद्धा को, हमारे विश्वास को ठंड नहीं लगनी चाहिए, हमारे प्रेम को ठंड नहीं लगनी चाहिए, ठंड नहीं लगनी चाहिए। कहते हैं मजनू को लैला से इतना प्रेम था, वो मौसम का इंतज़ार नहीं करता था कि गर्मी है, बरसात है, ठंड है, वो उस लैला के द्वार पे उसके सामने खड़ा रहता था या उससे मिलने जाता था। लैला के लिए वो इतना तरसता था मजनू। हालांकि लैला और मजनू का प्यार देखोगे ना तो एक लड़के लड़की वाला प्रेम नहीं है, वो मजनू का प्यार कुछ अलग ही था, इसलिए तो उनकी प्रेम कथा अमर है। उनका प्यार ही कुछ अलग था। वो लैला में रब दिखता था उसको, इसलिए वो उस लैला से प्रेम करता था। हम्म, श्री राधे। वो कभी नहीं देखता था वेदर क्या है, मौसम क्या है। ऐसे ही जैसे उसके प्रेम को कभी ठंड नहीं लगी, ऐसे हमारे प्रेम को भी ठंड नहीं लगनी चाहिए। जो आपका कृष्ण के प्रति प्रेम है ना, इसको ठंड नहीं लगनी चाहिए। अब बताओ, आप ध्यान देना, कभी भगवान न करे चलो तबीयत खराब है एक अलग बात है, हम आराम करें, ठीक, पर डेलिबरेटली नहीं। अब एक बात बताओ, मैं आपसे कह रहा हूं, इतनी ठंड है कि हम खाना नहीं खाएंगे, भोजन तो चाहिए ना। इतनी ठंड है पानी नहीं पिएंगे, इतनी ठंड है स्नान नहीं करेंगे, सब तो करना है, तो फिर भजन क्यों छोड़ें? आज आप एक बात सुन लीजिए, सिट स्ट्रेट, पहले तो बहुत काम की बात है, कोई कहीं नहीं जाएगा। आज इस बात को गठान बांध देना, शरीर को खाना चाहिए ना, शरीर का भला, शरीर की उन्नति, शरीर की पूर्ति तो अन्न से ही होगी, खाने से होगी, जल से होगी। अब सुन लीजिए, तो एक है शरीर और एक है आत्मा। तो अब आत्मा को भी कुछ चाहिए। अब आत्मा को क्या चाहिए, आत्मा की पूर्ति कैसे हो? तो सुनो सुनो, शरीर को खाना चाहिए, शरीर के लिए खाना, आत्मा के लिए मेरा काना। शरीर को खाना, आत्मा को काना चाहिए। शरीर को पानी, आत्मा को राधा रानी, ये चाहिए। उसी से आत्मा का भला होगा। जब ये आत्मा श्री कृष्ण और राधा रानी का भजन करे तो फिर उस आत्मा की उन्नति होगी और वो दिव्य लोकों की ओर प्रस्थान करेगी। हाँ, radha और krishna का नाम ले तो महामंत्र में तो radha krishna है ही। harekrishna मतलब radha krishna, harekrishna harekrishna krishna krishna हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आ रहे हैं एकादशी की कथा बताएंगे अभी, सुनिए। इसलिए शरीर को खाना, आत्मा को काना चाहिए, ठीक है। शरीर को पानी, आत्मा को radha रानी, हाँ चाहिए। श्री राधे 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 श्री राधे, यही चाहिए। ये देखो, आप आज एकादशी के दिन उठे हो, मैं तो प्रार्थना करूंगा कि भगवान हम सबों को शक्ति दे, हम रोज उठे। पर सिर्फ मेरे, मैं तो प्रार्थना करूंगा, पर आपको अपना संकल्प भी करना। उठना तो है, उठना तो है, जगना तो है, उसमें दो मत नहीं। श्री राधे श्री राधे। चलते हैं एकादशी की कथा की ओर। पाँच मिनट अब कहीं नहीं जाना, आज की एकादशी की कथा भी सुनो। लेकिन याद रखना, ये सत्संग आपको बहुत काम आएगी। पता है सत्संग क्या करती है, भगवत गीता क्या करती है? छोट, हमारे छोटे मन को बड़ा कर देती है, छोटे मन को भी बड़ा कर देती है। कैसे? अर्जुन कैसे बिल्कुल उसका मन छोटा हो गया था, मैं युद्ध नहीं लड़ूंगा। पहला अध्याय सिर्फ पढ़ो, सब समझ में आएगा गीता का। मैं नहीं लड़ूंगा, मैं भगवान ने उसको गीता सुना के उसके मन को बड़ा कर दिया, खिला दिया उसका। मैं तो यूं कहूंगा कि जैसे ओपन हार्ट सर्जरी होती है ना, वो तो डॉक्टर करेगा, लेकिन भगवान krishna ने इस युद्ध के मैदान में अर्जुन के मन और बुद्धि दोनों की ऑपरेशन, ऑपरेशन किया है। krishna बहुत बड़े डॉक्टर है, वो तो सर्वसामर्थ है, सब कुछ कर सकता है। जो अर्जुन का मन छोटा हो गया था, ठीक है, अर्जुन के मन की गति रुक गई थी, जैसे हार्ट बीट रुक जाती है ना, ऐसे अर्जुन के मन की गति रुक गई थी। और भगवान ने उसका गीता सुना के ऐसा इलाज किया है। श्री राधे श्री राधे। डॉक्टर को तो फिर भी ऑपरेशन करने के लिए ऑपरेशन थिएटर चाहिए, ओटी चाहिए। भगवान ने तो युद्ध के मैदान में ऑपरेशन कर लिया अर्जुन की, उसके मन और बुद्धि को ठीक कर दिया, तुरंत ट्रीटमेंट कर दिया, अर्जुन के छोटे मन को बड़ा कर दिया। और जब मन बड़ा हो जाए ना, हाँ, जब इंसान का will power मजबूत हो जाए ना, तो उसके लिए ये जो बड़े बड़े दुख भी वो छोटे माना नहीं रखते।
माना नहीं रखते। अर्जुन के लिए ये महाभारत की जो कौरवों की सेना थी, ग्यारह अक्षौहिणी सेना, गीता सुनने के बाद तो फिर अर्जुन के लिए ग्यारह अक्षौहिणी सेना माना नहीं रख रही थी। आप एक एग्जाम्पल सुनना, कहीं नहीं जाना, एक मिनट के लिए, श्री राधे, फिर हम आपको आज की एकादशी कथा सुनाते। आप एक गिलास पानी लीजिए, एक गिलास पानी लीजिए, श्री राधे श्री राधे श्री राधे। शायद ये बात कही थी कल हमने, ध्यान से सुनिए, नहीं ये कल उदाहरण नहीं दिया था, आज सुनना, बहुत काम का उदाहरण है। दो मिनट के लिए कहीं मत जाओ, कहीं मत जाओ। कभी कभी कुछ सत्संग के वचन ऐसे सामने आ जाते हैं हमारे जीवन को बदल के रख देते हैं, बदल के रख। तो आप एक गिलास पानी लीजिए, उसमें एक चम्मच नमक भरा हुआ, हाँ एक चम्मच पूरा नमक से भरा हुआ, वो एक चम्मच नमक आप एक गिलास पानी में डालिए, उसको मिलाइए, पानी पूरा खारा हो जाएगा। क्या हम पी सकते हैं? नहीं, वो पीने योग्य नहीं होगा। अगर उसमें एक चम्मच पिनाओगे तो पीने जैसा ही नहीं होगा वो। ठीक है, ग्लास छोटा है, नमक का असर देखो, पूरा पानी को खारा कर दिया। अब वही एक चम्मच नमक आप एक बकेट में डाल दो, बाल्टी भरी हुई पानी की, उसमें डाल दो। अब बाल्टी बड़ी हो गई ना, पानी की मात्रा बढ़ गई ना, अब चम्मच तो उतना ही है, नमक भरा हुआ उतना ही है, नमक की मात्रा उतनी है। अब बाल्टी का पानी कैसे होगा? हल्का सा खारा होगा, ज़्यादा नहीं, हल्का सा, हल्का सा खारा होगा, ज़्यादा नहीं होगा। अब आप घर में जो टंकी है पानी की, वो तो पाँच हज़ार लीटर, दो हज़ार लीटर, जो भी हज़ार लीटर की सिंटेक्स की आती है ना पानी, जो भी टंकी घर के बाहर लगी है, ऊपर लगी है, आप उसमें एक चम्मच नमक डाल दीजिए हज़ार लीटर पानी में। ऐसे डालना नहीं भाई, ऐसे खाली एग्जाम्पल दे रहे हैं। ईअं न सुभाणे वरी सभु लूण विझो बाबा, ईअं न कजो। राधे राधे श्री राधे। अब एक चम्मच नमक आप टंकी में डालो, उस खारे, वो खारा स्वाद रहेगा ही नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, क्योंकि एक चम्मच नमक हज़ार लीटर में क्या माना रहा, टंकी बड़ी है, उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा है। अब वही एक चम्मच नमक एक बड़े तालाब में डाल दो तो, तो फिर माना ही नहीं रखता नमक है कि नहीं है, पता तक भी नहीं चलेगा। उस नमक की क्या मजाल कि वो तालाब को कुछ कर सके, क्योंकि तालाब बहुत बड़ा। ऐसे समझना बहुत अच्छी बात है कि हम ध्यान से सुनना, जैसे गिलास में आपने नमक डाला, हमने उसे पूरा पानी खारा कर दिया, पीने योग्य नहीं। वही बकेट में डालो, फिर टंकी में डालो, फिर आप हम अगर उसको तालाब में डालते तो कोई असर नहीं। ऐसे जीवन में दुख आते हैं, तकलीफें आती है। अगर हमारा मन छोटे गिलास की तरह है, उनको छोटा दुख भी बड़ा लगता है। कई लोग देखो इतने डॉक्टर की सुई से डरेंगे, सुई से डरेंगे, थोड़ा सा बुखार निकलेगा, मैंने नहीं हो रहा है मेरे से, मैं नहीं चल पाऊंगा डॉक्टर के पास। इतने से बुखार में पूछो बुखार कितना, 101। अरे 101 में लोग काम करते हैं। हमने बापूजी को देखा 103 बुखार में प्रवचन दे रहे, अरे पूरा शरीर तप रहा है, बापूजी आपको इतनी नहीं, ठीक हो जाएगा, गोली ले ली है ना, चिंता नहीं। सत्संग कैसे आदमी काम करता है 101 बुखार में भाई नहीं। कुछ लोग ऐसे गिलास जैसे होते हैं, तो उनके लिए दुख क्या होता है, बहुत बड़ा हो जाता है, जीवन खारा खारा हो जाता है। हमें क्या करना है, सत्संग हमको क्या करती है, भगवत गीता क्या करती है, भगवत गीता हमारे छोटे मन को बड़ा कर देती है। फिर इस बड़े मन के लिए जो ये दुख है ना, माना नहीं रखते हैं। जैसे तालाब के सामने एक चम्मच, एक स्पून जो आपने नमक से, सॉल्ट से भर के रखा है, वो फिर तालाब के लिए जैसे माना नहीं रखता है, ऐसे ये दुख हमारे लिए फिर माना नहीं रखते हैं, क्योंकि गीता हमको, हमारे छोटे मन को बड़ा कर देती है। जैसे गीता ने अर्जुन के छोटे मन को बड़ा कर दिया, भगवान ने तो पूरा उसका इलाज ही कर दिया अर्जुन के मन का। हालांकि अर्जुन भक्त है, भगवान को हैरानी है कि अर्जुन इतना मेरा भक्त है, आज इसको क्या हो गया युद्ध के मैदान में, क्या हो गया, आज क्यों अर्जुन टूटा टूटा बैठा। श्री राम, मैं तो ये कहूंगा, बापूजी समझाते हैं कि अर्जुन तो माध्यम है, अर्जुन तो बहाना है, असल में ये गीता का ज्ञान भगवान हमको देना चाहते थे। इसलिए तो द्वापर युग के अंत में भगवान ने कलयुग, द्वापर युग के अंत में भगवान को पता है कलयुग शुरू होने वाला है, भगवान ने गीता का ज्ञान दिया कि कलयुग के जीवों के लिए मैं छोड़ के जा रहा हूँ, छोड़ के जा रहा हूँ ये ज्ञान। हालांकि कृष्ण तो यहाँ भी है, वहाँ भी है, पर ये जो गीता है वो भगवान का वो संदेश है, इसे जीवन बदल जाता है। अब चलते हैं एकादशी की कथा की ओर। ध्यान से सुनना। श्री राधे श्री राधे श्री राधे श्री राधे। तो आइए चलते हैं एकादशी की कथा की ओर।
ठीक है, पर इससे पहले बताएं कि हम आज जाएंगे, आज गायों को चारा खिलाने जा रहे हैं, आज कंबल, टोपियां, सॉक्स वितरण होंगे, ठीक है, ज़रूर होंगे क्योंकि ठंड है, जो बेचारे लोग फुटपाथ पे ठंड पे सोते हैं ना, तो गुरु महाराज ये कृपा कर रहे हैं और ये सेवा होगी। आज भी अगर आप भगवत गीता बुलाना चाहें तो आधे शुल्क में भगवत गीता आपको दी जाएगी। चलिए एकादशी की कथा सुनते हैं। श्री राधे श्री राधे। ध्यान से सुन कि युधिष्ठिर महाराज ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, हे प्रभु, कि ये जो मार्ग शीर्ष मास चल रहा है, इसके शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम क्या है और इसकी कथा क्या है? भगवान कृष्ण ने कहा, हे युधिष्ठिर महाराज, आज की जो एकादशी है, जो मार्ग शीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी है, ये एकादशी मोक्षदा एकादशी से विख्यात है, मोक्षदा एकादशी नाम है। हे युधिष्ठिर महाराज, कि एक सुंदर चंपक नगर था, उसमें एक राजा रहते थे। राजा का नाम था वैखानस। कथा शुरू हो गई एकादशी की। और जो हमने कहा ना, आज जो भी गायों को चारा दिया जाएगा, सॉक्स कंबल जो बांटे जाएंगे, उसमें भी आप सहयोग कर सकते हैं। आज एकादशी है, यथाशक्ति जो आपकी हो, अन्यथा भजन तो कर सकते हैं एकादशी के दिन बहुत। श्री राम जरूर। तो अब हुआ ये कि राजा वैखानस बड़े धार्मिक राजा थे। एक दिन रात्रि में सोए, उन्होंने सपना देखा कि उनका पिता नरक भोग रहा है, बहुत दुखी है, यातना मिल रही है उनको, दंड मिल रहा है। और पिता बार बार अपने पुत्र को कह रहे हैं, वैखानस को, मुझे मुझे नरक से छुड़ाओ, मुझे नरक से छुड़ाओ, मुझे नरक से छुड़ाओ। राजा सपना देख रहे थे। राजा सपने से उठे, यानी नींद से जागे। इतना बुरा सपना देखा, राजा भयभीत हो गया। कुछ ब्राह्मणों को बुलाया, उनसे सलाह की। ब्राह्मणों ने कहा, राजा सपना तो बहुत बुरा है, आपके पिता इस वक्त नरक में है। चलो एक काम करते हैं, आपके राज्य के बाहर एक मुनि रहते हैं, पर्वत मुनि, उनके पास चलते हैं, वो वो त्रिकाल दृष्टि है। राजा समस्त ब्राह्मणों को लेकर पर्वत मुनि के आश्रम में पहुंचे। मुनिवर को प्रणाम किया और अपने सपने के बारे में बताया। मुनि ने ध्यान लगाया, कहा, राजा आपके पिता से अपराध हुआ है, जिसके कारण वो नरक भोग रहे हैं। हम्म नरक भोग रहे हैं। बोला, अब मैं पिता को कैसे छुड़ाऊं?
कहा आप मोक्षदा एकादशी का परिवार के साथ व्रत करो, उसका पुण्य पिता को दो, भला होगा, पिता नरक से छूट जाएंगे। कहा ठीक है। राजा घर में गए, मोक्षदा एकादशी आई, परिवार के साथ आज की एकादशी का व्रत किया और अपने पिता को पुण्य दिया, वो नरक से छूट गए। आज की जो कथा सुनते हैं उनको भी वाजपेयी यज्ञ का फल मिलता है। रात्रि में जागरण करने का भी महत्व है, इसलिए आज रात को सुनिएगा, आज रात को सवा दस से सवा ग्यारह बजे तक आज रात को कीर्तन है, जागरण का महत्व है ना। सवा दस से सवा ग्यारह बजे तक हमारे साथ लाइव रहना, फेसबुक पेज damodar Das पे, फेसबुक पे जरूर लाइव रहना। आपको बहुत बहुत बधाई हो बापूजी सरकार की ओर से गीता जयंती की, यानी आज भगवत गीता माता का प्रकट दिवस और एकादशी की बहुत बहुत बधाई हो, बहुत बधाई हो, बहुत बधाई हो। और कल सुबह द्वादशी है, जरूर उठना। जो लोग आज उठे हैं उनसे रिक्वेस्ट है, पूरी कोशिश करना। अब समय पाँच बजे हो गया ब्रह्म मुहूर्त का, पाँच से छः बजे उठिए। हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको कभी न भूलूं। हे नाथ, हे गोपीनाथ, हे जगन्नाथ, हम आपको कभी न भूलें, कभी न भूलें, कभी न भूलें। हे गुरु महाराज, श्यामा श्याम जू, हम सबों की एकादशी सफल करना, खूब भजन नाम सिमरन करें और आपकी कृपा प्राप्त करें। तथा प्रभु अहमदाबाद से देवानंद चेलाराम पंजाबी, जिनकी 28 अक्टूबर को डेथ हुई थी, उनको अपने चरणों में वास देना, श्री vrindavan धाम का वास देना, यही आपके चरण कमलों में प्रार्थना है प्रभु। स्वीकार करना, स्वीकार करना, स्वीकार करना। आज की कथा का पुण्य उस पवित्र आत्मा को अर्पण, स्वर्गीय श्री देवानंद चेलाराम पंजाबी जी को अर्पण। श्री कृष्ण अर्पणमस्तु, श्री कृष्ण अर्पणमस्तु, श्री कृष्ण अर्पणमस्तु। आप किसी को भी अगर कोई प्रार्थना करवानी होती है या बच्चे का जन्मदिन है उसके लिए प्रेयर करवानी होती है, तो कम से कम हमारे से दस बारह दिन पहले कांटेक्ट करो। अभी इन दिनों दस बारह दिन पहले बता दो। श्री श्री radha vrindavan चंद्र बिहारी लाल की जय, श्रीमती राधा रानी की जय, बापूजी सरकार की जय, निताई गौर हरि बोल, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, harekrishna.